विद्या बालन की मोस्ट अवेटेड फिल्म बेगम जान चौदह अप्रैल को रिलीज हो गई है। ये नेशनल अवार्ड जीत चुकी बांग्ला मूवी राज काहिनी का रीमेक है, जिसमें बेगम जान यानी विद्या बालन ने तवायफों के कोठे की मालकिन का रोल प्ले किया है। वैसे ये पहला मौका नहीं है जब किसी एक्ट्रेस ने फिल्म में तवायफ या वैश्या का किरदार निभाया हो। हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसी ही फिल्मों के बारे में जिनमें एक्ट्रेसेस ने प्रोस्टिट्यूट का रोल किया है। वहीदा रहमान ने फिल्म प्यासा में प्रोस्टिट्यूट का रोल किया था। शर्मिला टैगोर ने फिल्म अमर प्रेम में तवायफ का रोल किया था। फिल्म हंसते जख्म में प्रिया राजवंशी एक प्रोस्टिट्यूट के रोल में नजर आई थी। अल्लाह रखा फिल्म में मीनाक्षी शेषाद्री एक तवायफ के रोल में नजर आई थी। रेखा आस्था फिल्म में एक वैश्या के रोल में नजर आई थी। नम्रता शिरोडकर फिल्म वास्तव में एक प्रोस्टिट्यूट के रोल में नजर आई थी। मनीषा कोइराला फिल्म मार्केट में एक प्रोस्टिट्यूट का रोल कर चुकी हैं। प्रीति जिंटा फिल्म चोरी चोरी चुपके चुपके में एक प्रोस्टिट्यूट के रोल में नजर आई थी। तब्बू फिल्म चांदनी बार में एक वैश्या का रोल निभा चुकी हैं। नेहा धूपिया ने भी फिल्म जूली में एक प्रोस्टिट्यूट का रोल निभाया था। बिपाशा बसु भी फिल्म नो एंट्री में एक प्रोस्टिट्यूट का रोल निभा चुकी हैं। सुष्मिता सेन भी फिल्म चिंगारी में एक वैश्या के रोल में नजर आई थी। Konkona Sen Sharma film Traffic Signal में एक वैश्या का रोल निभा चुकी हैं। रानी मुखर्जी फिल्म लागा चुनरी में दाग में एक तवायफ के रोल में नजर आई थी। कल्कि कोचलिन भी फिल्म देवडी में एक प्रोस्टिट्यूट के रोल में नजर आई थी। श्रुति हसन फिल्म डी डे में प्रोस्टिट्यूट के रोल में नजर आई थी। हुमा कुरैशी फिल्म बदलापुर में प्रोस्टिट्यूट के रोल में नजर आई थी। करीना कपूर खान भी फिल्म चमेली में एक प्रोस्टिट्यूट के रोल में नजर आई थी। अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज़ देखने के लिए। फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। Bye bye.